हे बघा मावरा.
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज की रेसिपी कुछ है नहीं, बस एक vlog है और इंग्रेडिएंट्स आपको सब स्क्रीन पे दिख जाएंगे। बेसिक है, मैं एक रूटीन शेयर कर रही हूँ जो कि कोकनी होममेड खाना है, जैसे कि अपना dal हो गया, फ़िश फ्राई हो गया, फ़िश करी हो गया, और जो बड़ी फ़िश आती है ना, जैसे हाँ क्या बोलते हैं अपना सुरमई हो गई, बड़ी बड़ी जो मुंडी वाली फ़िश आती है उसको क्लीनिंग करने का प्रोसेस। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ यूपी की स्टाइल वाली dal. तो हम लोग ज़्यादातर dal तो खाते हैं, बट ये एकदम एग्जैक्ट कोकनी तरीके की रहती है, सेम टू सेम। इसमें सिर्फ एक एक्स्ट्रा पोर्शन ये रहता है कि हम लोग जो अक्खा लहसुन है उसको चॉप कर करके डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने dal का पूरा प्रोसीजर है, टमाटर, हल्दी, मिर्ची वो सब डाल के dal को चढ़ा दूँगी और तीन सीटी ले लूँगी। और यहाँ पे मैंने ली हूँ tambosa मच्छी जो आती है ना बड़ी वाली, तो ये मैंने कुछ बड़ी वाली मच्छी ली थी और ये हमारे घर पे गेस्ट आ रहे थे तो उनके लिए बन रहा है खाना। तो इसको मैं पूरा क्लीनिंग प्रोसीजर है, तो इसमें बड़े बड़े खवील रहते हैं, तो मेक श्योर के खवील हम लोग निकाल देंगे अच्छे से, ताकि ये अगर सालन में रह जाएंगे तो फिर वो आपको प्रॉब्लम करेंगे, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को स्टॉप कर देंगे और बहुत से प्रॉब्लम हो जाती है, लूज़ मोशन हो जाते। तो मेक श्योर। तो यहाँ पे ये फ़िश बन रही है क्योंकि मेरे हस्बैंड तो फ़िश खाते नहीं है, तो उनके लिए सिर्फ वो सालन और dal रहेगी। तो यहाँ पे मैंने पूरा क्लीनिंग प्रोसेस दिखाई हूँ कि बारीक बारीक खवेल हम लोग कैसा निकालेंगे डिफ्रोज़ करने के बाद। और मच्छी को डिफ्रोज़ करने के लिए हम लोग ज़्यादा पानी यूज़ नहीं करेंगे। अगर ज़्यादा पानी यूज़ करके उसको डिफ्रोज़ करते हैं तो फिर उसका स्वाद थोड़ा कम हो जाता है। और यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से माशाल्लाह से तीन पानी से धो ली हूँ। और जो मुंडी है वो सालन में जाएगी और जो बड़े बड़े पीस है वो फ्राई हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग देखिए। और मेरे लास्ट वाली वीडियो को, vlog को प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और जो चैनल पर नए हो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। तो यहाँ पे मैंने मेरी फ़िश को अच्छे से वॉश कर ली हूँ और यहाँ पे मैं लहसुन को ठेच रही हूँ, क्योंकि फ़िश के मैरिनेशन में हम लोग लहसुन को ठेच के उसको नमक में मिक्स करके पूरा जो मेरा होममेड कोकनी मसाला मैं वही यूज़ करती हूँ और कोई भी बाहर के मसाले यूज़ नहीं करती हूँ। आप लोग चाहिए तो थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दीजिए। यहाँ पे ये जो पीस था एक एक बहुत बड़ा था, तो मेरे को एक एक पीस को मसाला लगा के मैरिनेट करके रखना पड़ा था। और साइड बाय साइड अभी हम लोग जो हमारा सालन है कलसोनी उसको तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले ली हूँ लहसुन को ठेस ली हूँ, थोड़ा सा करी पत्ता, पाँच हरी मिर्ची और थोड़ा सी तेल और नमक को हम लोग अच्छे से चूर के लाल मिर्ची जो हमारा होममेड कोकनी मसाला है और थोड़ा सी कोकम अगर आपके पास नहीं है तो फिर खटाई भी यूज़ कर सकते हैं बहुत से लोग, तो इमली का पल्प यूज़ कर लीजिए। और जो मुंडी है वो अच्छे से डाल के इसको हम लोग पानी ऐड कर दूँगी मैं। ये देखिए मैं ऐसी ही बनाती हूँ, कुछ ऐसा मतलब बघार वघार ज़्यादा हम लोग नहीं देते मच्छी के सालन में। तो यहाँ पे मैं इसको मिला दूँगी।
और फ्लेम हाई रख के चढ़ा दूँगी। साइड बाय साइड मेरी dal भी पक चुकी है और गलने के बाद मैं इसमें नमक डाल दूँगी। चाहिए तो हल्दी जो आप एक्स्ट्रा कर सकते हो, बट हम लोग के लिए कलर एकदम परफेक्ट है। और dal घोटनी से मैंने इसको घोट ली हूँ। अब मेरे को जितना ज़रूरत है मैं उसमें पानी रखूँगी, क्योंकि थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी वाली dal हमारे घर में खाई जाती है। अब मैं इसमें पानी डाल के इसको सिर्फ अब बघार देना रहेगा और कुछ नहीं। और साइड बाय साइड मेरा सालन भी पक रहा है। तो यहाँ पे मैंने सालन को दो मिनट हाई फ्लेम पे रखी हूँ, अच्छे से मतलब जोश आने दूँगी और जैसे जोश ज़्यादा आने लग जाएगा मैं लो फ्लेम कर दूँगी। बघार में बेसिक सा है ज़ीरा, राई, कड़ी पत्ता, सूखी बेडगी मिर्ची। अगर बेडगी मिर्ची नहीं है तो पटना मिर्ची आप लोग ऐड कर सकते हो। लहसुन हम लोग ने उसमें ठेच के डाल दिए थे तो इसमें लहसुन नहीं जाएगा। और जैसे ही कड़कड़ होने लग जाएगा हम लोग इसमें हमारी जो dal है वो ऐड करके अच्छे से जोश लेंगे और ऊपर से कोरिएंडर गार्निश कर देंगे। यहाँ पे हमारी dal हो गई बन के रेडी। हम लोग उसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। और साइड बाय साइड मेरा सालन भी माशाल्लाह से पक चुका है, बट ये मुंडी का सालन है तो हम लोग इसको थोड़ा ज़्यादा पकाएंगे ताकि थोड़ा जूसी, थोड़ा फ्लेवरफुल हो जाए। और यहाँ पे मेरी dal को अभी आ रहा है जोश और साइड बाय साइड अभी हम लोग हमारी फ़िश भी फ्राई करने रख देंगे। और फ़िश तो आपको पता ही रहेगा फ़िश कैसा फ्राई करते हैं। मैंने यहाँ पे दो चम्मच तेल ली हूँ और फ्लेम हाई रख के फ़िश को मैंने प्लेस कर दी हूँ। ज़्यादा बड़ा तवा नहीं है मेरा तो बड़े बड़े पीस तो तीन पीस ही हो गए। और यहाँ पे हमारे गेस्ट आ चुके हैं, अब हम उनको सर्व कर रहे हैं। चैनल पे लाइक करो, शेयर करो। बाय, अल्लाह हाफिज़। वीडियो सब बना देती मैं लास्ट में
हे बघा मावरा.
हाँ।
किसको दिखाने के बोलूं? कोकणी में बोलू क्या?
बोलने का ना उनको, उनका दिल
ह्यो मावरा आहे, बेस मावरा आहे तांबूसी आणि ह्यो फ्राय केलेला आहे आणि धान आहे, dal dal कढी आहे.